कि अज़ाएं पर नुक्सान अरे कहां हो तुम लोग साला यह तो नक्षा ही पलड़ गया कहा तो हम मिल बन करके उस जमिन पर सेवन स्टार होटेल डालने की सोच रहे थे और कहा यह सरकारी नोटीस आ गया अगर घाटा ही घाटा है तो सीक यूनिट करके सरकार खूद मिल पर कबजा कर लेगी मैं तो अब भी बोलता हूं वरकरों को बोनस बोनस देके मिल को शुरू कर लो वरना एक साइच चोरी और इंपोर्ट लाइसंस के जरीए जो भी कमाते थ जिससे मिल भी बचिरे और गरीब वरकरों की दुआई भी बिले तो क्या हमने गरीबों को ठेका लिया है अपनी तो भाई जी एकदम साप पॉलिसी है दस हजार गरीबों को मारो और एक अनाथ आश्रम को चंदा दे दो और बन जाओ दानवीर बिल्कुल ठीक हम अमीर इसल सब्सक्राइब करोड़ों कमाने का सपना सपना ही रह जाएगा मेरे सपने हमेशा सच हुए है जालान तुम विकार की फिक्र मत करो जाने दो कि सारी मुश्किले चुट्कियों में आसान हो जाएंगे मगर जमाई बाबु है कहां वह आए क्यों नहीं इस मीटिंग में वह दिल ली गया है एक मिनिस्टर के बेटे का केस लेंगे है हाई कोट में मिस्टर रभी मिस्टर रभी इस से पहले वह कितनी मासुल लगी को साथ इस्तरा का घंड़ोना खेल खेल चुका है क्या वह मिनिस्टर का वेटा इस की बच्चाएगा मिस्टर रभी मिस्टर रभी मिस्टर रभी मेरे बिटे ने रेप किया है अगर यह सच है तो मैं इसे जूट साविक कर दूगा ताजुप की बात है जट साब कि इंडियन पिनल कोर्ड में अगर खून की दफा 302 है तो बलातकार करने वाले की दफा उसके आसपास 301 या 303 क्यों नहीं क्यों बलातकार करने वाले को दफा 310 दी गई है जो मामूली जेब काटने या डराने धमकाने जैसे जूम के काबल है कि इसका नतिज़ neon की जत् rahat की बलातकार करने वाले को सिर्व साथ साल की सजा मिलती है तो मैं बलातकार करने वाले को फासी की सजा दिल्वाता फासी की सर रवी वर्मा आपके बेटे का केस लड़ रहा है कि उनके खिलाफ लेकिन बड़े दुख की बात है जट साहब कि बलातकार का शिकार होने वाली बाइज़त और बेकसूर लड़कियों को अक्सर कानून से न्याय नहीं मिलता और वह इसलिए मिलाट क्योंकि मिस्रागनी जैस अब्जेक्शन मिलाट मिस्टर रवी तो मेरे मुवक्री के दावे को जूटा ठहरा रहे हैं जबकि मैं तीन-तीन गवाँ पेश कर चुका हूं जिनन मैं स्रागनी को बुरे हाल में मिस्टर बीजे के कमरे से निकलते वी देखा हैं लगता है कि मेरे काविल दोस्त ने उन ल जवाओं का जिक्र मेरे काविल दोस्त कर रहे हैं यानि कि होटेल ब्लो मून के रिसेप्शनिस्ट वेटर और गेटन मैं चाहूंगा कि उन तीनों को लाकर कट घरे में खड़ा कर दें क्यूंकि अब तक उन्होंने अधालत को सिर्फ उतना ही बताया है जितना उनसे पूछ या तीन अब बक्वास की तो मैं सबान खीश लोगी तुम्हारी आच लाग तो नहीं लेती होंगी तो तुमने मिस्टर विजे से डिमांड किये थे यह बास्टर्ड मैं तुम्हें जान से मार डालूगी मुझे कोई ताजुम नहीं होगा मिस रागनी क्योंकि चो लड़की इसी कोई से नहीं लिए मैंने कोई से नहीं लिये मिस्टर मुझे मिल लाड मिस्टर टन दे रहें एक एक यह रही मिस्टर को कि लिस्ट जिन हमें सब्सक्राइब लुक्ने ने को भी अपनी ओर कर लिया होगा आप मुझ पर बड़ा संगीन जुर्म लगा रहे हैं पाप्लिक प्रॉसगीर साथ क्या पर बात साबित कर सकते हैं आप जानते हैं कि यह साबित नहीं किया जा सकता तो फिर आप चुप-चाप अदालत की कारवाही को चलने दीजिए मिलोड सबसे पहले मैं अप्रोच दी बेंच मिलोड कम टू माचेंबर आदालत के कारवाई दस मिनिट के लिए मुल्त भी की जाती है एक शरीफ औरत को बाजारू औरत साबित करके आप अच्छा नहीं कर रहें मिस्टर रवी यह तो कुछ भी नहीं है अभी तो आपकी मिस र और बढ़ाती चाहिए एक स्कूद मी मिस्टर अभी नहीं मैं यह कहना चाहता था कि बलात करका यह मुकदमा अगर में वापस ले लूँ तो क्या वादा करते हैं कि रागिनी पर आप ब्लैक मेल और मानाहनी का दावा दायर नहीं करेंगे नहीं करूंगा वादा करता हूं म आपने तो कमाल कर दिया मिस्टर रवी यह रही आपकी फीज और हां वादे के मुताबिक यह 17 एकड़ के फामाउस के कागजात हैं जो आपकी पत्नी के नाम है आपने बेटे से कहिएगा कि रीव ना करें वर्ना मैं अगली बार दुग नीविस लूगा अजिए आजिए आजिए कर देशिया कर देशिया इतना बता सचना अजिए जोड़की जड़ी जनाई कुचरी का मेल पुरमाई परदेशिया परदेशिया इतना बता सचना तिरी कौन हुमें तिरी कौन हुमें मेरे रिष्टाओं में तेरी से सब की हैं दोरिया मेरी जान है तू ये जान ले तू मेरी जान है तू ये जान ले तू मेरे तू ये जान है तू ये जान है मेरे तूमारे दुष्मन मैं जल से जल दुआ पहुंच रहा हूं लेकिना इस जियोष को ठंडा मत पढ़ने देना शाट अप ताई पूजा बिटिया उनका फोन आया था फ्लाइट कैंसल है कम से कम दो घंटे और लगेंगे अरे तो दो घंटे तो दो घंटे में बीथी जाएंगे ना और फिर पूजा बिटिया भी तो आती होगी तू संसे फिर क्या फाइदा हेलो हेलो आप क्या कर ग्रियों Его कि मरने की तैयारी कर रहेगा है फोल कि आपके उलटकू इए अपनी अगलिया बिजली के प्लग में डाल अरे विवारे अगली फ्लाइट अगा हो जाये हो जाएगा जान का जान के लिए इंतजार करने का मजाई अलग है सबर कर, फल मीठा ही मिलेगा देखो दूर बैठे तुम बहुत अच्छी बाते कर लेते हो सामने आओ तो बताओ अगर आ गया तो क्या कर लोगी? दबोज के पलंग पर पटक दूगी फिर? फिर तुमारे टाइ कीच कर एक तरह और तुमारे जूदे निकल कर एक तरह फिंदूगी फिर? फिर कस के किस लूगी? फिर? सारी बाते फोन पे करों किया? ओहो, फोन पर तो सिफ मेनु पूछ रहा हूं मेरी जान खाना तो पलंग पे ही खाएंगे भी रास्किल अब जब ऑफिर estánu मेरी जान मेरी जान अब यह मुझे भी शाहना ने मुझे साथाने में बहुत मज़ा आता है एक हटो भी हुच है मूट देह तेरी मूट के तो अने ते ने चोड़ूबा ते जे मूर नहीं, अब भी बनाता हू तेरा मूर! तुम सांस लेती हो तो मेरा दिल धड़कता है जब यह ओट खुलते हैं तो लगता है कि तुमने मुझे चुपके से पकारा है यह आखें जब जब इन आखों को देखता हूं तो ऐसा लगता है कि रिष्टों के समुंदर में टूपता जा रहा हूं तूपता जा रहा हूं हाई डाड वेलकम बेटे फ्लाइट लेट थी क्या हाँ डाड अच्छा एक अर्जेंट मीटिंग आन पड़ी डाड ऐसी भी क्या मुसीबद आ गई तुम क्लब पहुंचो वहीं बैठकर डिस्कस करेंगे ओके डाड वीड़ी दाड़ी दाड़ी मीटिंग है क्लब जाना है के ट्रेटी है कि आज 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 मेरी जोटी गुडिया पापा आगे हां विकरिंग लेड़ा आपकी नाना जी ने बुलाए वहीं जा रहे हैं पापा मैं भी जाओंगी आपकी एक्जाम से बिटा नहीं मैं भी जाओंगी आप ड्यारी के कपड़े खराब कर रहे हैं ताई इदे राजा बीटिया इसका कम का चले है जब आई राजा यह लो चन आम रित बहुत बुरा जमाना चल रहा है लिवर्टिया तुभी ताई इसको बहला देना इसका कैसा मूतर गया तुम पिकर ना करो मैंने तो तुम्हें भी बहलाया था अब मेरी चोटी गुडिया जू मैं तुम्हारी मामी के साथ दहेज में आई ताइगोई दहेज में आतिया मैं तो आई थी आज अठारा जून है अठारा तरीकों क्या होगा अज के दिन मैं बाप बना था अच्छे अब बादे डर्लिग लव यू यह तुम्हारा बद्धे प्रेसंट डिली के पास एक खुबसूरत सा फाम हॉस सत्रा इकर का एफ फार्म हॉस का मैं क्या करूंगी अरे करना क्या है जान कार्टन में दौड़ोगी तितनियों के साथ खेलोगी पता है यह सारी कि सारी बाते म मैंने यही कहा था और तुमने एक्जाक्ली यही जवाब दिया था कि मैं फाम हॉस को क्या करूंगी रभी क्या है क्या यही कि तुमने एक सीधी साधी लड़की को प्रॉस्टिट साबित कर दिया यह तुम से किसने का और तुमने उस आदमे को भी बाएसत बरी करवा दिया जिसमें बॉम ब्लास्ट में कई जाने ली थी कमेदारे कम मैं एक लॉयर हूँ जो केस मेरे सामने आएगा उसको लड़ना ही पड़ेगा ना चाहे पता हो तुम बुरा कर रहे हो पाप कर रहे हो पाप पुर्णे कुछ नहीं होता है जा अपनी हैस्थत के मुताबिक अपना का पुरा कुछ नहीं रवी पाप तो हराल में पाप ही होता है और वो सब देखता है अगर पुन्य का इनाम वहां से मिलता है तो पाप की सजा भी वहीं से मिलती है अच्छी बात है उपरवाले साब अगर मैं कोई पाप करूँ तो उसकी सजा मुझे देना इस तरो रहे डाले कि नहीं रवी आज के दिन तुम्हें भगवान से यही मांगूंगी कि तुम कोई पाप करो उसकी सजा मुझे ही मिले क्यों मोड का कचला कर रही हो कि सजा तो यह कहलाती है कि महबबत करने वाले को महबबत की जगे भाशन दो तुम तो मेरी जान हो ना मेरा दिल मेरा चिकार मेरी महबबत प्रूम्हे जा प्रूम्हे जगे ही ही मिले कर वाले कर दो दो कि दो अजए जान हिए प्रूम्हे जाए तो कर दो चहरा तेरा चहरा सपना है मेरा चाहूं तुझे कितना न मुझे है पता चहरा तेरा चहरा सपना है मेरा चहरा तुझे कितना न मुझे है पता कर दो चहरा तुझे है पता तुझे है पता पता है आढ़ोंड ले मैं कहां खो गया ये इंश्क ने हमको क्या हो गया चाहत की ये जाने कैसी मन्जिल है हम कहां है ये बजाना मुश्किल है अब हमें इन ही रहों पे चलना है कुछ भी हो ये रस्ता ना बदलना है तरहाई दो प्रेमी कुई ना दे सेरा चेहरा तेरा चेहरा सपना है मेरा चाहों तुझे कितना न मुझे है पता तुझे कितना है मैं हूँ तेरे प्यार का आईना तेरी छुन से बदल क्यों चलता है चाने कितनी रंगों में ये खलता है चिंगारी है मेरी जलती सासों की गर्मी है ये मेरी त्यासी आखों की मैं जासा सहरा हूँ सावन की तुपना चेहरा तेरा चेहरा सपना है मेरा चाहों तुझे कितना न मुझे है पता चेहरा तेरा चेहरा सपना है मेरा चाहों तुझे कितना न मुझे है पता ना मुझे है पता ना मुझे है पता कर दो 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 तुम लोग बहुत जल्दी परेशान हो जाते हो तेल देखो और तेल की धार देखो कर दो कर दो कर दो कर दो कि अपका बहुत बड़ा फैन मिस्ट सत्य प्रकार आप कितने इमानदार और उस उनों के पके इंसान हैं यह तो सारा शेयर जानता जब कि आपको तो सारा हिंदुस्तान जानता है मिस्टर अविवर्मा मतलब की बात कीजिए यह आपकी सफा गोई भी बहुत मशूर है चली मतलब की बात करते हैं मैं मेट्रोपॉलिस मिल के मालिक की तरफ साय है जिस मिल को आपने सील कर दिया है मिल तो जला दी गई है और मैंने जमीन पर कबजा ले लिया है उस जमीन पर मेरे क्लाइंट होटेल बनाना चाहते हैं जिसकी परमिशन मैं आप से लेने आया हूँ होटल की इमारत तो दूर की बात मिस्टर अविवर्मा मगर उस जमीन पर मैं आपको एक इट तक रखने नहीं दूंगा तुम्हारे क्लाइंट ने सिर्फ मिल को आग नहीं लगाई बलकि गरीबों की जोपनियों को फूख दिया है कितनी कीमती जाने गई है उसमें पता है यहां सुनकर बहुत दुख हुआ लेकिंन मेरे क्लाइंट ंब हर मरनेवाले की फेमली को कि 50,000 देने के लिए तीयर है बैफ पचास-था और हूँ कि वा कितना दुर्भग है मेरे देश का कि यहां 50 रुपिये कोई वोट खरीद लेता है वे 5,000 देकर दंगे करवा सकता है को । 2,000 देकर किसी का खून करवा सकता है और अब 50,000 देकर गरीबों का मूँ बंद करवाना चाहता है लेकिन याद रखो मैं यह होनी नहीं दूंगा यह मूँ अदालत में चिल्ला चिल्ला कर कहेंगे कि उनके घरों को फूक देने वाले उनके अपनों की हत्या करने वाले आपकी मिलके मालिक है आ अब बहुत लंबी खीचर हैं मिस्टर सत्यप्रकाश अपनी कीमत बोलिए ठीक सुनाया अपनी कीमत बोलिए अभी आपने काहा कि मैं बहुत इमानदार हूं और अभी आप मुझे जिश्वत देना चाहते हैं यह मानदारी भी बड़ी अजीब चीज होती है मिस्टर सत्यप मिलता है तो कहता है चलो फिलाल लेही लेते हैं मंदिर में 501 रुपे का प्रशा चड़ा कर माफी मांग लेंगे और आइंदा सीमानदार रहेंगे तो आप बताइए आप कितने का प्रशा चड़ाना चाहेंगे कि यह सर क्योंकि आप एक वकील है मैं आपको रिश्वत देने के जुर्में जेल नहीं भीजवा सकता इन्हें धक्त के मार कर बाहर निकाल देना कि जिक्ट आउट मिस्टर सत्यप्रकाश चुकि में एक वकील हूं राय देने की फीस लेता हूं मगर आपको मैं एक राय मुफ्ट में दे कर जा रहा हूं दर्या के बहाओ के खिलाफ तैरने की हमाकत मत कीजिए थक जाओगे दूप जाओगे बह जाओगे अब नाइस देश्ट आश्ट करें दीड़ से चाओव में दूप में दूप घर है कि अब बहुत जाओगे क्रिश्नगार तेरा अपरल ठीक रहेगी जैसा ठीक समझे भाई साहब तब तक तो हमारा करण भी आ जाएगा चुट्टियों पर अच्छा क्रिश्नगार यह शगुन संबाल लो आज से हमारी बेटी तुमारी हो गए और तुमारा बेटा हमारा अरे विने केसे नहीं आया मैं आपको गिरफतार करने आया हूं सब्सक्राइब बड़ों से इस तरह मजाक नहीं करते बेटे काश यह मजाक होता मां लेकिन इन पर किसी पुर्शोत्तम जालान से रिश्वत लेने का इल्जाम है और बदकिस्मती से इन्हें गिरफतार करने की जिम्मेदारी मुझ पर स लुत करने काना कोरा मारे में तुम्हारे सब करशन फ्रूं पर अस बसक्राइब मेरे बदनामी सम्ण दाग लगेगा ये दो पल नहीं जिजिए आएंगे बसकरो सुशिला मुझसे इमानदारी की कीमत मांगी जा रही है तो मुझे चुकाने दो लेकिन तुम अपने आसू मत चुकाना है हो सकता है बाद में तुम्हें इनकी जरूरत पड़े चलिए इंस्पेक्टर विने क्या मैं इंसे दो मिनिट बात कर सकता हूं आल राइट अब भी कुछ नहीं बिगड़ा है सर आप मिल में लगी हुए आग की जांच रोख दीजे मैं आप पे लगे सारे इलजाम अटा दुमां बड़ी हिम्मत है तुझ में लड़के अब मैंने सुना था जूट के पाउं नहीं होते उसे सच के सहरे चलना होता है यह सब किताबी बाते हैं सर और जिंदकी कोई किताब नहीं इस जी राय मानिये कि मैं आपकी बेटे जैसा है मेरे बेटे जैसा है तू अरे डूब मरता मैं अगर मेरा बेटा तुमारी जैसे होता तुम्हारा ना कोई धरम ना कोई इमान पैसो की खातिर खुद की आत्मा तक को बेच चुके हो तूम नहीं नहीं मेरा बेटा तुमारे येसा नहीं है नहीं है मेरा बेटा इसा अरे वो वो तो इमान की खातिर खुद को कुर्बान कर सकता है फर्द की खातिर अपनी जान दे सकता है देश के दुश्मनों के लिए आतंक है मेरा बेटा आतंक सब्सक्राइब बिल्लान उनके आतंगवादें घराफ कर लिया है कैप्टन करनेंस कमांड सर आउट और लौचर कर दोर भी पमकाना कर दोर, पिर अहेज़ीं फॉल आपनोटी थे आड़ाउट, सहार आपनोले बत्यों को छपाके रखाये, सार फार्जाई पतुर। आप एस रेला आप में आप में घुटकॉरा था। अपे लोगुला। सबस्साइब और क्या झाला है तो अपेंगे अपेंगे कि आप पाफ्ट कर्स चुले से बच्छ कुले है तो अपेंगे ज़त है तो बच्छ को टेका? यह बच्टरद! देक, उनकी आखो में चिपए हुए खाफ को देक. यही खाफ में तेरी आखो में देखना चाहता हूँ! मानने! मानने! मानने ने! मानने! मानने ने! पाजो को मारेगा? करन! करन! रोजो और से करन! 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 चरन! इस डट! थेट! मैंकी बुटर! थेट! यही बुटर्द बुटर्द! हमें नाज है आप जेसे बहादूर अबसर पर. बहादूर तो सब थें, सर. मैं जरा सर लग्य हूं गोडिय है, वालिये निलख थेरा अपनलादिया B for bangra, B for dance, नचिलेखो टप लेखो, मिस्नोट जेज्ज पीप ओर पंगड़ा को टीप ओर डेच, लच लेखो टप लेखो मिस्नोट जैच ओ नीले नैनो वाला, तेरा लखी का बुतर, ओ पीए इश्क दा प्याला, होए होए होए, तेरा लखी का बुतर नाना करिके चोबारे से, कुछ बोलिकाई वो इशारे से, कुड़ी मार गईले शिकारे से, दिल ले गई लूट कुवारे से चोरी चोरी जुपके जुपके कैसा चाथ टालाँ, होए होए होए, तेरा लखी का बुतर आए खाय तेरा लख्की का पुत्तर, ओन्नीले मेनों वाला, तेरा लख्की का पुत्तर, वो मेर्या! मेरी खुल गई पटक दिनी अख जी, गैली दे विच्चो कौन लंगेया? किते ओ होई ना होवे ओ जी दाशक जी, गैली दे विच्चो कौन लंगेया? ओ दिया दिवा जैसी ने ठक ठक नी गली दे विच्चो कौन लंगेया? दिवान बन के कान में कैसे जुमे है? कितना है लख्की जुम का गालिक चुमे है? सज दिल ते फेर गई, फेर गई, दिल ते फेर गई आरियो पुड़ी कु आरिक लख तेरा! ओडि आरिक में के खेरा! और बन केkę 수िय की आरिक आरिक, वद डिवा पुड़ी। सज दो के चुमें के तो है? दिल फिर मौडीदा के चम चम छांचर चांदी की होई काली नागी निभी है आशिक तेरी परांदी की तेरी मिसरी के जैसी के जैसी मिसरी के जैसी बोल के हो हम जो लिक लग तेरा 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 हुए, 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 तेरा लग्की कपुतर ना-ना करिके चोबारेसे कुछ बोल गई, वोई शावरेसे कुडी मार गई, लेश्कारेसे दिलिले गई, लूट गुवारेसे जोई-जोडी, जुपके, जुपके, जुपके घैसा जादू डाला तेरा लग्कीकपुतर नीले ना-नो-वारा तेरा लग्कीकपुतर रखती है। और आइट जूट्स मैंने कभी कोई रिश्वत नहीं ली मेरी बात समझने की कोशिश कीजिए मेट्रो पॉलिस मिल में लगी आग की जाच करने से मुझे रोकने के लिए मिस्स सिंगाल और मिस्स नट्वर सक्सेर्या वगरा ने मुझे रिश्वत देनी चाही थी मैंने वो रिश्वत नहीं ली आप पहत रहें मिस्स सेटर प्रकाश यह मुकद्मा आप पर उनसे रिश्वत ना लेने के लिए नहीं मगर इन से रिश्वत लेने के लिए चलाया जा रहा है मिलॉड जिन सिंगाल और सक्षेदा की ये बात कर रहे हैं उनका इस मुकदमे से कोई तालुक नहीं ये मुकदमा मिस्टर पुर्शोत्म का है जिन से रिश्वत इन्होंने लिए इसलिए मिलॉड मैं आपसे दर्ख्वास करता हूं कि इदालत का और वक्त ना जाया करके आप मिस्टर सर्टर प्रकाश के एसिस्टन कमिश्णर और दफ्तर के दूसरे लोगों को बलाएं और कट घरे में खड़ा करें क्योंकि उन्होंने अपनी आँखों से मिस्टर सर्टर सत्यप्रकाश को रिश्वत का पैसा कबूल करते हुए देखा इजाज़त है थैंकि मेलॉर्ड मैं नीचे से शुरू करता हूं सबसे पहले मिस्टर सत्यप्रकाश का अपना भरोसेमन प्रियन रामपाल सिंग हाजिर हो अब मैं क्या बुरुजस सहाब छोटा मू बड़ी ब अमाम सबूतों और गवाहों के बयानात को मद्दे नजर रखते हुए ये अदालत शिरी सत्यप्रकाश को रिश्वत लेने के जुर्म में दो साल कैदे बामशक्कत की सजा का हुक्म देती है आप फिकर मत करना जी मैंने करन को बुला लिया है हम लोग हाई कोट में अपील करेंगे आप बिल्कुल चिंता मत करना जी इन लोगों को रोको रोको इने चलिए बाबुजी चलिए चलिए कर दिया उसके लाटी में आवाज नहीं होती वकील उससे डर देवता जैसे मेरे पती पर पथर फैकने वाले यहाथ यह इन लोगों की नहीं है यह तो तेरे हाथ है तेरे इसका हिसाब भी तुझे चुकाना पड़ेगा याद रखना तू चलिए माजी माजी चलिए कोई मेरे करन को मुला लाओ मेरे करन को मुला लाओ कोई करन करन तेरी बच्चे करन तू आ गया तुने इतनी देर क्यों लगा दी इतनी में तो उस वकील रवी वर्मा ने तेरी पिताजी को बेईमान साबित करके जेल भी बिजवा दिया बिटे जल्दी कर जल्दी जाकर उने छुडाला जा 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 चुडाला कहीं ऐसा नाओगी जाओ रवी बाबु वाह क्या कांटे से कांटा निकालाया अपने मजा आ गया मगर भाई ये दो साल बाद वह वापस लोटेगा और फिर से हमारी फाइले खुलके बैच जाएगा तब जो आदमी दो साल की सजा काटके आता ना बहारी बाबु सरकार उसे दुबारा नौकरी नहीं देती बूल जाओ उसे कत्म होगया वो पुर्शोत्म तुम अपनी बिल्डिंग उठा लो ठीक है सबसे उचे पेंटास में रहा होगा बिलकुल सर नेकी और पूछ पूछ और ह चलू ओके बाइब सिंगाल साब सिंगाल साब हमें तो तसली नहीं है साब को अधमरा मत छोड़ो उसे कुछलना है तो पूरा कुछलो मतलब ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी मालो अगर वह सत्य प्रकाश शस्रा जेल में आत्मात्या कर ले तो वह को करने लगा आ तो उसे आत्मा हत्या ही कहते हैं क्यों है और जिस आदमी के आखें बंद हो जाती है फिर ना वो मुह कुलता है न फायई कभी करो कभी करो कभी करो नहीं करता मैं संजाओ पिछले दो कर्टों से इस इस मौर देन अफ के देखिए हमें अपनी डूटी कैसे करनी है मत समझाई हमें बहुत अच्छी डूटी कर रहे हैं बहुत अच्छी डूटी कर रहे हैं एक बेटे को अपने बाप से नहीं मिलने द बात क्या है मैं अपने बाबुजी से मेना मतलब है मैं मुंसिपल कमिश्टर सत्या प्रगास से मिलना चाहता हूं अन्टिस आपको , आप मेरे साथ आई करो तरवाजा करो यह कब हुआ सर सुबसाद बज़े पांचो उन्चास में आत्मातिया कर लेक्छ और खबर मिलते ही हमने लाश का पंचनामा शुरू कर दिया और रिष्टधारों को भी इंफॉर्म कर दिया बाबुजी बाबुजी बाइकरन बाबुजी आफशाएप बाबुजी बुलिय sitting on a doctor pops historians में करना अवाबुजि क्या और बेजेटकरएण जनता हूं जानना चाता हूं किम बादुक्त और आत्मातिया करने वाला खुद ही अपनी जिन्दगी का सामना करने वाले इंसान थे वो वह आत्मात्या नहीं कर सकते किसने किया यह किसने किया यह किसने मारा है बाबुजी को को से क्यों नहीं मगे के सबके यह इंदगे अपकिसे किया यह कर रहाप ऑड़ा है यह क्या कर रहा यह कर रहा है यह कंटोल योर्जय था इसक प्रिक अब आелिफेसी माही खर फर दोले अली अरूमों रहते हैं आर तर भी कि अज्च कि अरू क altijd goober से और पैल का ज्रूम एम घब स्विस्तै बंगे सत्वी ये उनुत से कर भाक है ते है想archyiron — आर वे मैं ऐसे क कि और उठेस।। पापा देखो मुझा ड्राइंग में थ्री साफ मेरे है तरह जब फाइफ साफ मलेंगे तब देखेंगे ओके पापा नहीं अभी देखो यह क्या क्या आपने नेया टेबल खराग पड़ दिया पापाम सॉरी सॉरी बोलने से घलती ठीक नहीं हो जाती कि डिसब्लेन नाम की भी कोई चीज है कि नहीं ओहो यह जवाई राजा सब कुछ चीक हो गया आप ही ने से सर पर चाड़ा के रखा है हां सर पर चाड़ा कर रखा है और रखूंगी अब जाओ ना पाल्टी में ऐसे बच्ची को डांटे जा रहो कोई बात नहीं बचिया कोई विडियो गेम एक अच्वाइब नाइट जले गए बना चड़ना मिकली ए रखी वर्मा इश्के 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 एव तरे इश्के इश्के एव तरे इश्के तुम सब्सक्राइब आ रखात वर्मा झाला मतंrivे नाईस जामर्ट päन जेफो आच में उद्संत्ता केंगे मैंट्ट nieu गुश्के तंबात करेंग्फी कंगों सब्य कोई हडिए, हडिए! अपले, पले! वशाँ, वशाँ, वशाँ! ऊपले, पले! वशाँ, वशाँ! समझती हूं मैं दिल जानी तेरी नियत में वेइमाने बना के छूटे अफसाने छेड़ना मुझ तो दीवाने है तेरे तम से ये मेरी कहानी तेरे सिवा क्या ये जिंदगानी तुझो कहे तो तुझ पे अजाना जान लुटा तू में प्यार हमें प्यार तुम कितना करते हो यार मेरी यार हमें कितना मरते हो अरे बोले रहा तेरी आख का काजल दिल है मेरा तेरे इश्क में पागल और उजी आदम क्या बोलू रहे हो प्यार हमें प्यार तुम कितना करते हो यार मेरे यार हमें इतना मरते हो है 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 प्यार हम ने प्यार तुम इत्ना करते हो प्यार मेरे यार हम पे इतना मरते हो परसुटिया फाल सुटिया परसुटिया परसुटिया वच्छाश एलव यूुद कि प्राइब यून्त यूद यूद्वक्ट वी जूद बोज दो दिफजां बाएल बाएल अजच बाएल झाल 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 आपरेशन थेटर ले गया है सर गोलियां चलाने वाले को पहचान लिया गया है उसका नाम करंट सिंग है पिछले दिनों जेल में म्यूंसिबल कमिशनर सत्य प्रकाश ने खुदकुशी कर ली थी यह उन्हीं का बेटा है आपिसर पुरे शहर में नाखाबंदी कर दो और वायरलेस पे मैसेज भेज दो कि करंट का जल्द से जल पता लगाया जाए यह सर मेरी बच्चों पर गुलियां चलाने वाला हम जल्द से जल्द उसे गिरफ्तार कर लेंगे आप बेफिकर रहें मिस्टर सिंगा आपकी बेटी और दामाड ठीक है हम रवी वर्मा को बचाने में काम्याब हो गए लेकिन एक गोली इनके दिमाग के हिस्से को चूक कर निकल गई मुझे डर है कि कहीं वो अपनी आदास नखो बेटें इस्टिसमें डॉक्टर पैशन को होशाब देश्यूज में मिस्टर रव्मा मिस्टर रव्मा बीस्पीक काजल आगी क्या आगी मोजी मिस्टर रवी शुक्र कीजिए सिंगाल साब कि उनका दिमाग बिल्कुल खाली नहीं हुआ अगर उन्हें काजल याद है तो उम्मीद की जा सकती है कि काजल के जरिये उनको सब याद आ जाए बस यूँ समझ लीजे कि रवी के बंद दिमाग की चाभी सिर्फ एक है और वो है काजन बस्ट एक है और याद एक है एक है कि एक है आए ये एक कर दिमादाओ की लिजे है यह तो बड़ी गनीमत हुई कि रवी के जगा काजल मर गई ने यह मत समझना कि मुझे अफसोस नहीं हुआ अफसोस जुरूर वह लेकिन अगर रवी मर जाता तो समझ लो कि हम सब भी उसके साथ मर जाते ना बात तो सौटा का खरी है अरे भाई हमारे वो सारे काले धंदे वो स्विस बैंक के अकाउंट वह बेनामी जमीन जायदात का हिसाब किताब सब उसी ने तो सबाद रखा है अगर उसे कुछ हो जाता है तो हम तो बरबाद हो जाते उसे तो अब भी बड़ी गड़बडी नजर आती है पता है डॉक्टर ने क्या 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 रवी को बिल्कुल अब जो आस्पताल में जिंदगी और मौत से लड़ रहा है और बेटी जो हमेशा खाली साथ चुड़ गई नहीं नहीं यह आपकी बेटी नहीं यह कैसे हो सकता है यह तो मैं कहता हूं यह सवाल ही नहीं उचता बनसल मैं मानी नहीं सकता कि यह हाँ सास सुर अंगन में सुए मैं सु उच वादे साथ सकर अंगन में सोए मैं सो उच बादे घर के बाहर कर रख राम वा जुल्मी करे इशारे कभी कही से आहत आए कभी जो कुन्दी खड़के दिल धड़के, दिल धड़के, दिल धड़क धड़के जाया लिमा मेरी बॉय आख बे फड़के तेले भगदग धड़के जाली मा मेरे भाई आख बे फड़के सैयोरी, सैयोरी गोरी ये न चुपा, ये भेद बता तेरी जोबने था, यूरंग उड़ा तेरी जोबने था, यूरंग उड़ा सुबा सुबा साने घर वाले, जब जाए खलिया चोरी चोरी घर के अंदर आजाए प्रिमा सुने कोई ना मेरे दुहोए, कहीं न हो जाए रस्वोए पुईमा, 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 पुईमा मामी मामी मैं हो जाओ और आजाँ उयाँ टेरा सैयं मारे बड़ा आजी मन्ने माए आखियां करें आभावी दो बहरे में चौरा इसे शर्मत लेके आए उसके अंदर ना जाने वो कौन से चीज मिलाए पितर विछु लग जाए नसमस कोई जहर सबाए पुईमा, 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 पुईम जाली मा मेरी भाई आख भी फड़की, दिल धख धड़की, जाली मा मेरी भाई आख भी फड़की, दिल धड़के, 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 जाली मा मेरी भाई आख भी फड़की, दिल धड़के, जाली म मेरी बहाई आपकर भी वड़गर मेरी राणी मेरी चुनमक चलो हाई मैं मर गई रहां किसमा कि इधर दे इत्ती देर में आधी कर दी मुएने थोड़ी सी तपी है है ना खरे दिखा रही है ला बीडी दे जी में साब जी कजरी कि तुजो नाचे है ना छमक के तो कसम से जी यूं करे है कि अब भी के अब भी खेल जाओं चला हाथ मत लगईयो काट के फैंक दूंगी प्लाडी फूल अभी टेम है लगन में कर ले कर ले मुझोरी अरब्याहा के बाद सारी कि सारी अकड़ारी रह जाएगी हाँ भले पधारे हुकों सेवा भाई तेरी छोरी चाहिए बंबई लेखे जाना है मैं तो बोलू जी कोई फिलम भिलम में आक्टिंग करने का तो नहीं है हुकों हां हां एक्टिंग करानी है तू दाम बोल यल्ले अरे चार-पांसो तो रोज अठी कमाले हो छोरी चुप करो जी नसे में कुछ का कुछ बोल दो हो मैं तो बोलू हूं चार-पांसो नहीं होकुम रोज का चार-पांच हज्जार कमावे महली चारी और अगर हम लाख रुपया देकर तुम्हारा नक्षाई बदल दे तो कितना लाख अच्छा तुम बोलो तुम बोलो दो तीन चार पाच पाच लाग ठीक है का कहो हो होकुम है जह साथ ऐसा बोलो हो अरे तुम मोल दास दास भॉल बोल दस ठीक है मैं तो बोलू हुकुम भौट ठीक बोलो जी मतलब अब भी तो नत भी नहीं उतरी है मारी चोरी की देखे भाई-जी हमें कौन साउस लड़की से ब्याह करना है आप लोगों का खरता करके लटा दोगे तो आशा कुछ नहीं होगा नहीं होगा नहीं होगा ना देखे ओधर का लड़की वापस तो बोलू जी छोड़ी आपकी गुलाम है ले जाओ दोस्पी इस तिन जादा भी रखोगे तो कोई एक्स्ट्रा चारज नी हम भी दिल्वाले हैं अबी वर्मा बच गया जबी वर्मा खत्वे से बाहर जबी वर्मा को बचाने में डॉक्तर स्काम्याब अबी वर्मा को बचाने में दो करस्काम्याद Mr. Ravi Verma is in room number 76. Thank you. झाल झाल करन भाई यू और अपने हथियार फैंक दो नहीं जब तक मैं उसे खतम नहीं कर देता तब तक कुछ नहीं जो कहना है जो करना है सब उसके बाद करन भाई तुम यहां से बचकर नहीं जा सकते प्लीज अपने आपको मेरे हवाले कर दो प्लीज कि अधिया कि यह करन पागल है क्या जिया पागल है यह जो मुल्क की सरहदों की हिफाज़त करते न सर यह पागल ही होते हैं इनके लिए जिन्दगी सिर्फ एक मिशन है जो ठान लेते हैं करके ही दम लेते हैं अगर रवी को कुछ हो गया होता तो हम जानते थे कि करन यहां जरूर आएगा इसलिए हमने मिस्टर रवी वर्मा को पहले ही शहर से बाहर महफूज जगे पर शिफ्ट कर दिया है कि अर्वठ वह डॉक्त की सानिटोरिय हर में बिलकुल हिफाजत से पीकुलन हर다 sabби यह सौरी यह बठाव फस्वाल कॉंसर कांप कजय पांच कजल नहीं सुंदर सुंदर जैसे डॉक्टर आनन का यह संदर है ना जैसे मेडिकल स्टोर जैसे खुब्सुरत वाइन शॉप चमचान गाट का गेट मुनिसिपाल्टी का गाड़न है ना ऐसा संदर बोलो मैं कौन काजल काचल वाइए एक बात बता है तुम मुझे काजल क्यों बोलता है इस ठीक में काला हूं देख सिर्फ काजल ही काला नहीं होता सुन्दर भी काला होता है tota मैं कौन काचल तो गल्या घुल की काचल की चुटो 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 स्माटिंच कर। रहूं कि बच्ची कित्री बार बोला कि आने से पहले आवास दिया कर तोड दिया नए मेरा क्या तोड़ा मिन थी 440 वा वैं सब कुछ दिखता है कई और कोई तूड़ जाता तोपेशंट को मैं क्या मों दिखाता सब कुछ भीच पेंश न को बताएगा तो मेरे को क्या बताएगा मैं बोलता कुछ है सोचता कुछ और फटें हम कि तू मैं बूलू सनी सुन आप घंडाला खंडाला खंडाला आदमी है तेरा नमर वटकाप कब से छाली है तुझी कुछ मालूम ही नहीं कि अ मेरे स्टैचू भाई निकाल दिना हवा निचोड दिया निम्बू दूद में डाल दिना हटी कबाब में यह क्या हो रहा है सर पेशंट का बीपी बढ़ गया है बीपी पेशंट का ने बीपी तुम दोनों का बढ़ गया है मेरा टूड़ी आए आज भी है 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 कि एलो रभी काजल इसकी नहीं है तो क्या इसको मैं इसकी बीवी दिखाए देता हूं यह तो अमने सोचा ही नहीं सुंदरे काम कुरो यह कपड़ उतारो साड़ी और ब्लाउस पेन कराओ हो सकता है इसे तुम्हें देखकर इसकी बीवी आद आजाए अगर ऐसा हो गया ना तो सारी प्रब्लम ही सौल हो जाएगी इससे अगला पिला सब याद आजाएगा इसका धिमाग ठीक हो जाएगा औ अगर अगर बिरी चाज़े ओगे तो दिन्दी की वर कुमारी मरें और यू करते रहेगी अगर अगर आप इसकी अगर आप इसकी अगर याद करते हैं उसे भी काचल मिलता होगा जरूर आएगी वह आना ही पड़ेगा उसे अपके आप जोटी उसे बढ़ापे मेरी मिट्डी पलीद बदकरिये ने काजल की जगें एक नाचने वाली इस घर में आएगी एक बार देख तो लोता है कहते हैं बिल्कुल काजल जैसी है खाक जो कहता है उसके मूं में खाक ना तो मेरी काजल जैसी आस्ता कोई हुई है ना कभी होगी है अल बीतर चल आ हाँ काहे सिंगाल बाभू खा गए ना चक्कर अच्छा तो इनकी डूटी पे आएं हूं मैं कहूं साप जी गुड मॉर्निंग बोलूं हाँ घनी पंटास्टिक से जावट कर रखिया सेटने मम्मी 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 आप आगाए आप कहां टिले गए थे मैं आपको कब से इंतिजार कर रही थी कौन सी रेस पैनी है मम्मी फैंसी शो में गए थी सो स्वीट अच्छा आपने प्रॉमिस किया ना आके वीडियो गेम खेलूंगे अभी नहीं बेटे अभी ममा ठकी हुई है अरे पापा का है वो भी तो आपके साथ गए थे वो दिल्ली गए बेटे ममा आ गई है अब पापा भी आ जाएंगे यहाँ आप जाके सोजाओ पूजा को ले जाकर सुलादो तो तुझे तो पवित्तर करना पड़ेगा राम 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 देखो यह बच्ची तो मने चोखी दिखे साब जी पर यह बुड़िया मने टेड़ी दिखे इसी बात नहीं करते अच्छी तरह बोलते हैं हम इने ताही कहते हैं मेरी बेटी थी ना काजल उसको इन्हों नहीं पाल पूसकर बढ़ा किया था हमारे लिए तो सागी हुई ना हाँ हाँ साब जी पर हमारे लिए तो सोते ली हुई ना आप समझा देना बे फजूर मेरी ब रवी वर्मा कहा है मुझे नी मलूब कहां छुपा रख एर रवी वर्मा को मुझे नी मलूब मैं सच बोलता हूँ मुझे नी मलू सच बोलता है सच बोलता है सच तो यह है कि मेरे बाबुजी ने तुझ से रिश्वत ली थी सत्य प्रकाश एक बहिमान अफज़ता वो गलती थी मेरी बहकावे में आगे था बहकावे में किसके बहकावे में रवी वर्मा के बहकावे में हाँ शाहिद किता है रवी वर्मा है वो सक्रेंट संधर्स निटोरियम में मुझे शोड़ना और कि मैं जहलें प्रफूदूए झाओ। जाओ। झाओ। जाओ। टुज झाओ। पलिड़र नड़र नियूाल आगे बेटना काजल अब गिरना नहीं संभाल कर बैठना मैं एक मिनिट में आता हूं काजल पास्टर्ड तूने मेरे पापुची की जान ली और तू सोचता है कि तू बच जागा अलो मेरे दर्ब देख देख मौत कैसी होती है देख देख शाबाज करन शाबाज जो इसकी बहादरी के किस्से में पड़ता था अख़वारों में आज एक मुर्दे को मार रहा है यह मुर्दा नहीं है डॉक्टर यह मुर्दा मेरी गुली खाने के बाद होगा अच्छा खासा यह लगता है तुमने इसकी हालत पर गौर नहीं किया देखो इसे गौर से देख तुम्हारी वजह से हुए हैं क्या कुसूर था इसकी पत्नी का जो बेवज़े मारी गई कुसूर तो मेरे सीधे साधे इमानदार बाबु जी कभी नहीं तो इसलिए तुम अनाप्शनाप लोगों को मारते फिर ओगे इसे मारों के मुझे मारों के सब को मार दोगे क्या जो उठेंगे बड़ी शांती मिलेगी उनकी आत्मा को हाँ हाँ मादा लूँगा यह जो तुमारे सीने में बदले की आग है ना उसकी तसलिके लिए तुम इसको मानना चाहते हो कि मारो इसको जान से मार दो इसको वैसे भी एक जिन्दा लाश से जादा कुछ नहीं है कि बड़ी मेनद कर रहा था मैं कि शायद मैं इसको एक नई जिन्दगी दे सकाओं पर नहीं हुआ जल से जल ठीक कर से डॉक्टर टे से जिन्दगी जिस दिन तू इसे जिन्दगी देगा मैं इसे मौत दूंगा बहुत श्रस्पाइश क्या हुआ यह टीना कबाल की असीना इसके साथ मेरे चकर चल रहा था वरना मेरी शारीश से हो जाती मेरे साड़े पांच बच्चे हो जाते हैं क्या हुआ नहीं समझा दूसरा सुन एक लड़का जा रहा था मुझसे भी काला सफेद कपड़े पहन कर एक सदाजी ने देखा मेरी पेंट पिछे से फटी हुई है क्या हुआ नहीं समझा तूने मुझे बहुत पकाया ना मैं भी तरको पकाऊंगा तीसरा सुन एक लड़का भागता हुआ है अपनी मम्मी से बोला मम्मी मम्मी किचन मेने रामू नौकर है ना लक्ष्मी नौकरानी से चुम्म चाटी कर अब तो बच्चे ने का मम्मी मम्मी एपनेल पूल रामू नेटा डैडी थे क्चछ कुछ होता है तेरे बेगर बेरा कुछ कुछ होता है तरह किदर गई तू अरे नहीं मैं कलम पिच्चर देखनें गया था कुछ कुछ होता है मेरे बागर मेरे को लेगे ने की तुम हमको पिच्छर राल में पिच्छर कहां देखने देता है मैं सुम्तु हम को प्रसप्र और्य को रोको उसको प्रसक्राष्ट रावी अटू फॉल तू औरत है कि बुल्डोजर देख मेरा क्या हाल बना दिया पगड़ लिया है किसे पगड़ लिया क्यों पगड़ लिया इतनी जल्दी हमारा साथ चुटने वाला नहीं है दोस्त नहीं जाने दूंगा हुष्य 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 तो अध्यु को भुष्य कि को जो पिसाइट भुष्य हें था जिया तो यह सब क्या है किया अद्ली सप्तिक और जाननन वो करन का बच्चा हट से और रहा है हमें कि दुझ आजाई लेकिन वह तो यहां से था पैंब करन यहां आ चुका है और रवी फिर भी आप तो अच्छी तरह से जानते हैं कि शेर कभी मुर्दों का शिकार नहीं करता है डॉक्टर आप करन को शेर के रहे हैं नहीं मैं मिस्टर रवी को मुर्दा कह रहा हूं रवी की तो हालत देखी है न आपने उसकी जान को तब तक हो जाता डॉक्टर रवी अच्छा कब होगा जब आप काजल को उसके सामने लाकर खड़ा करतेंगे क्या हूं आपकी काजल का है वो तैयार हुई कि नहीं अरे इधर कहां चली आ रही है कि इधर कहां चली आ रही है मतलब भूक लगी है कुछ खाने को लेड़े हैं हां हां उदर चल उदर खबरदार जो मेरी रसोज के भीतर पाउं धर आतो नचनियों का डेरा समझ रहा मेरे घर को उठाया मूह और चली आई भीतर यह ले खाना थूस ले ले मर्वर का धरम करम सारा मिट्टी में मिला दिया है कि यह का चली गई कि यह क्या है यह क्या मत्वल भुडिया तू क्या समझे है मनने या से खाना भेगे कुटिया समझे मनने लुए अज़िक भूकति नहीं काटश भी हूं दिखाऊं काट बढ़ है तो काटके रख दूगी तब ना! थैरब पुरिया, सुस्रीद तरी तो! इंतिया करी, कजरीगी! कजरी तरी काट काट के जिसके टपरे से देगी! इंतिया करी! ए पुरिया, पॉड़ा कुजा ले लिया तूने! जो जब आए! तुफाल! तुखुडिया रुट दीया। आती को समय सभाव क्या हो रहा है था ये बेटी देखो चुकाहूं सुचा शायद रवी की सिंदगी बचा सको जिसकी सिंद्गी काजल के नाम पर हृँ अब नहीं बचा पाऊंगा उसे अब नहीं बचा पाऊंगा उसे एज ढ़र को मेरी उमर भी लग जाये माई राज को सिर्थ कहा देने बढ़ सक्कुछ नहीं होता कितनी उम्मीद थी कि तुम्म इस लल्की को काजल बनाकर अभी किसा में लाइक जोड़ दो के लेकिं तुमें तुमें नफट से चुट करा रहे मिलता है तुट कि जाओ यसे चोड़ा हमारी किसी वतको पर हाँ हाँ जाती हूं याती हूं सicing करbew दोका नोटे काटे नहीं आति कझ अ क作श सारा मैं पyasतना हुआ, कर साउस हिं rhetoric मैं裡面 Blend के भुझिन कर देके पेरें में ये जही है जाते हं pratic क्यूं साला का हुआ ही को डोशारा हुआ है तरफ बोलिया कमबकती मारी ने तरफ त्राइट श्लीप काजल क्या हुआ पिछले साथ दिनों से ना यह खुद सोता है ना मुझे सोने देता है अगर यह नहीं सुआ तो मैं हमेशा के लिए सो जाओंगा तो मेरे लिली शादी से पहले विद्वा हो जाएगी मेरा बच्चा पैदा होने से पहले आनाथ हो जाएगा डॉक्तर साथ इसको नींद का इंजेक्शन लगा दीजिए तो मुझे लगा दीजिए तुम समझने की कोशिश क्यों ने करते इसके दिमाग पर असर बढ़ सकता है हालत और खाराब हो सकती है मेरी हालत के आपको कोई फिकर निया कुछ तो दवा कुछ तो दवा ओगी इसके लिए सुन्दर इसकी दवा बन रहे है काचल सुर्मा बोल, बिंदी बोल, लिपस्टेक बोल, नेल पोलिश बोल, काजलमस बोल, काजलमस बोल अरे! सारी, सारी, ओ, इट इस आल राइट, भूक लगी है, खाना दू, या फिर बोतल ला दू, वहीं चड़ा ले, पेट भड़ जाएगा, बोल, तोड़ दी न, अम्मा, क्या बोली, तोड़ दी बोतल, अब ना पिनने की, उसके बाद क्या बोली, अम्मा, साब जी ने का था जो म अरे, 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 काजल की जगे ये नहीं, वो है, मेज पे, चल, यहां बैठ, ची, कैसे खा रही है, ऐसे नहीं, काजल यूँ खाती थी, उठा चमच, चमच उठा, ऐसे, ऐसे मेरा अशीरवाद तेरे साथ है, मेरा भगवान तेरे साथ है, याद रग बच्ची, तु एक अच्छे काम के लिए जा रही है, मम्मी, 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 पापा कु साथ ही ले क्याना, मैं उनके बिना नहीं रह सकती, तिल की वाना... दिल्दी वाला ना जाने कब खो गया तुने ऐसे दिखा के कुछ हो गया दिल्दी वाला ना जाने कब खो गया तुने ऐसे दिखा के कुछ हो गया दिल्दी वाला ना जाने कब खो गया तुने ऐसे दिखा के कुछ हो गया कुछ हो गया, कुछ हो गया, कुछ हो गया मेरी लाब दिल्दी वाला ना जाने कब खो गया तुन्ये से दिखा के कुछ हो गया बिखरों ऐसे आज मैं नीलबोहों से छूट की और जैसे फर्ष बे शीशा बिखर तूट की दिखरो ऐसे आज में नीलबाहों से छूटते हर जैसे फरश पे शीशा पे फिर तूटते चाबा मेरी क्या कर गई आई हया हमें मर गई अपच्छ हो गया अपच्छ हो गया अपच्छ हो गया मेरी जाँ दिखी वाला ना जाने कब खो गया तूने ऐसे दिखा कि पच्छ हो गया कि वाल अपच्छ दोने नाने म treasury से अवाला जाँ वाला जाने कि वाला झून थालाइएं कि वाला फिसों जालाइएं कि वालोग है कर दो कर दो आजने। तेरी जान केसे निखरने लगी तेरी तेरी चुवन से बिखरने लगी हकच हो गया, हुच हो गया, हुच हो गया मेरी जान पीछे मीछे हम भीगे भीगे राते हैं हार बड़े दिल शे अपनी मुला काते हैं मीठी मीठी हम भीगे भीगे राते हैं हार बड़े दिल शे अपनी मुला काते हैं ये सिलसिला यो नी चले सोजा मेरी सुर्फों तरे हुच हो गया, हुच हो गया, हुच हो गया, हुच हो गया तिरी जान दिल की वो ना ना जाने कब को गया तुने ऐसे देखा के कुछ हो गया तुने ऐसे देखा के ला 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 तुने बड़ी हुपी तुने ला ला तुने है तुने भा ला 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 Till ऑड़ लोके कि भोड़िश से यमें कारें कि एडानन से वैंब कि यो लिए नवद के य realize अ क redeem अच्छा हुआ कि हमसे पहले कुट्ट्य आ गए नहीं तो हमारी भी आलत यह होती शेड़ा देखें किसी भी बात की चूकनी होनी चाहिए हर काम मुझत्यादी से होना चाहिए ओके सर लीजिए थैंकियो माजी माजी आप तकलीफ मत किया कीजिए मुझे अच्छा नहीं लगता है इसमें तकलीफ कैसी दमाची मुझे तो बुरा लगता है कि रात रात दिन दिन आप घर के बाहर पहरे पर खड़े रहते हैं और जब भी मैं आपसे बिंती करती हूं कि आप घर में आकर बैठे तो आप मान सर आपका फोन है रात बहुत हो गई है बेटी पुलीस का पहरा भी सक्त है अब और इंतिजार मत कर अब करन नहीं आएगा भाईया और राकी बनवाने ना आए ऐसा तो कभी नहीं हुआ मामा मा भाया करन कि मेरे बच्चे कि और कब तक यूँ भटकता पेरेगा कि अब घर लौटा बेटे कर लौटा कि घर लौटा बेटे फर्ज की राह में सिर्फ आगे बढ़ा जाता है माम पीछे लौटा नहीं जाता वाह उदर विने फर्ज की बाते करा है और इधर तु फर्ज की दुआई दे रहा है यानि मेरी मम तक ही कोई मोल नहीं रहा मुझे जो मेरे बच्चे का दुख खाय जा रहा है उसकी फर्याद में किस से करूँ मेरा बाहदूर बच्चा चोरों की तरह यहां से वाद छुपता फिर रहा है तो क्या मेरा कलेजा नहीं कटता न जाने वह पुलीस के हाथ कब आ जाए और उसे भासी नहीं बेटा नहीं तो खुद आपने आपको विनय के हवाले करते वह तेरा होने वाला बेहनों ही है बेटा वह जरूर तुझे कानूं से रहाई दिलवा देगा यह मेरी माँ बोल रही है करन की माँ वह सत्य प्रकाश जिसने भलाई अपनी जान दे दी लेकिन पईमानी के आगे खुटने नहीं टेके क्या यह उसी सत्य प्रकाश की धर्म पत्ली कह रही किस सत्य की रा बड़ी कठिन है इसलिए सहूलियत के आगे जुग जाओ इंसाफ की जगे रियायत की भीक मांगो क्या यही कह रही है मेरी माँ हाँ बेटा हाँ सिंदूर पॉचकर जैसे दैसे सबर किया है मैंने लेकिन अ कि फर्स के रहा पर एक बेटे की बली चाड़ा कर मा इसलिए दुखी हो जाती थी कि काश उनके और भी बेटे होते तो वो इंसाफ के खातिर उनको भी कुर्बान करते थी और तू मुझसे कह रही है मा कि मैं अपने देवता जैसे बाबुजी के हत्यारों को माफ कर दू बा देखने के आज उनका बेटा क्या कर सकता है जिस बेटे के सर पर कफन बांद कर उन्होंने सरत पर भीज दिया था कटने के लिए आज उनका वही बेटा इंसाफ की जंग में कितनी कुर्बानी दे सकता है वो देख रहे मा वो देख रहे मैं अपने आदर्श पिता के मौत पर आसू भाकर बैठ जाओं नहीं मा नहीं तुने किसी कायर को नहीं जनम दिया सच्चाई कि इस जंग में अगर मैं मिट भी जाना मा तो दुख ना करना फक्र करना बस भाईया बस आज के दिन ऐसी अश्यो कि तुझे देने के लिए मेरे पास कुछ नहीं है दे सकते हो तो भरोसा दो भाईया कि अपना ख्याल रखो भी भगवान करें मेरी उम्र भी लग जाए मेरे भाईया को कि देर है कि अब नहीं जल्दी जल्दिकाव दूड़ो से कि अब रवी को सेक्यूरूटी की जरुवत पड़ेगे सिंगाल साब जो रवी आया था और जो रवी आप लोगों के साथ जा रहा है यह दोनों अलग-अलग इंसान है यह अपनी पुरानी जिंदगी के बारे में सब कुछ बूल चुका है क्या मतलब मतलब यह सिंगाल स Turkey सीदा-सादा साफ सुतरा कॉरे कागस की तरह है जीससे यह आप लोग किसे इसकी पुरानी बाते याद दिलाएंगे इससे आइसता सब कुछ याद आजाएगा इसका मतलब जवाई बाभु पहले की तरह रवी वर्मा तो बन जाएगा ना हां Moore सुम है बसक्त्ना चाहा कar बात है बंगडो प्यार कड़ते हो तो जताना भी चाहिए गले नहीं भी लोगे क्या हुआ पेशेंट बनकर आया था दोस्त बनकर जा रहा है अल्द मेसरा भी प्रभू तेरा धन्यवाद है यह सब कौन है यह वह अभी तक पकड़ा नहीं गया है रवी जी बेटे हम चलते हैं मुझे इन लोग के साथ जाना है ठीक है मुझत मिठा करते जाएं सेट जी मैं मुमीठा कर लूँ हां बेटा ताई रवी कोई खिला दो इसके साथ हम सब का मुमीठा हो जाएं पापा देखो यह मैं हूँ यह मम्मी है और यह पापा है पापा म सौरी तो क्या हुआ बेटे मैं तो रोज गिजाता था नहीं पापा हां देखो एसे, एसे, एसे D is for my daddy, works hard for me, M is for my mommy, as loving as can be, we are all a happy family अरे, सोग है, happy family, happy family, happy family, happy family रोभी, रोभी तुम चलो ही हासे, तुम्हारी जांको खत्रा है जाए तुम चलो ही हासे, तुम्हे मेरी कासा आरे कोने का जो जाए भी जाए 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 फगी अशी लगी objection, बभाए वगना। यो आज़ में करें तो पातो निया तो एक ने तो आज़ा पागो आज़ा जाज़े निया कुछ भी कीजिए कुछ भी कीजिए बडरे रभी को कुछ नहीं होना चाहिए कमिशचा यही यही खौफ मैं तेरी आखों में देखना चाता था वकील हर बैमान और बुरे आदमी के सीने में खौफ भर देना चाता था और यही सजा देना चाता हूं मैं तुम जैसे लोगों को सजाए मौध करन भीया हत्यार पैंक दो मैं कहता हूं सामने से हट जाव नहीं करन भीया बहतरी इसी में कि आप अपने आपको पुलीस के हवाले कर दीजिए सामने से हट जाव नहीं वर्णा मैं तुम्हें भी गोली मार दूंगा मारिये तो मारिये ना सारी की सारी खाली कर दीजिए हो सकता है एक हाद मुझे छेट कर रवी वर्मा के भी पार निकल जाए हज्जा विने तू जानता है मा के सुहाग का बदला लेने के लिए मैं बेहन का सुहाग कुर्बान नहीं कर सकता हज्जा अरे जिम बेहन का सुहाग कर दिए मैं नहीं जानता है कर दो कि अज़ें पर दो कि अज़ें एक तो वो मुझे क्यों माना चाहता है तुम यह सब मत सोचो हो तुम आपकील कितने मुकदमे जीते हैं एक आधा हार भी जाते हैं कई दोस्त बन जाते हैं और कोई दुश्मन भी काजल जी तुम रभी कुछ संभाल कर घर ले जाओ देखना ये परिशान ना हूँ काजल यह नहीं हो सके भेना मने थारी जगे चाहिजे को नहीं मने तो कजरी लेकि मैं तो चाहती हूं कि तुम मेरी जगे ले लो देखो तुम कुछा को मा का प्यार दे सकती हो देखा है मैंने इतना उपकार कर दो बहन मेरे उजडे घर को बसा दो बंजाओ कजरी से काजल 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 कुछ कम यह कुछ कम यह हम काजल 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 कुछ काजल कर दो कर दो तिरे ली छोड़ी सारी खुदाई तिरे ली छोड़ी सारी खुदाई तिरी होगी होगी मैं सब से पराई दिवाने इस माज पे किसका है पहरा मिलने की घड़ी है पल भी हठरा मिलने की घड़ी खुदाई मिलने की घड़ी खुदाई जिंद मेरे यह जिंद मेरे यह रब से यह मैं ने कहा मेरी जान है तू यह जान ले तू मेरी जान है तू यह जान ले तू अरे देशिया इतना बताओं सचना तेरी कान हूँ मैं मेरे रिश्चों में तेरी सासों की हैं गोरिया मेरी जान है तू यह जान ले तू कि अब तुम बिल्कुल पहले जैसे रवी देख रहे हैं। व जरूर बनाना लेकिन यह जू नई बात देख रहे हो इसे मत मिटाना। हाँ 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 आवड़े चले है अच्छा था यह चर नाम रिख हाँ हाँ क्या हुआ बिटिया नहीं थाई आप मुझे फिर से कजरी ही कहने लगिये भगवान करें वो जल्द से जल्द बिल्कूल ठीक हो जाएं मैं फिर से अपनी दुनिया में लोट जाओं फिर तो कोई प्रोब्लम ना होनी की ना राम कसम हुआ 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 वेल्कम रभी आगे हमारा बबबर इस जंगल में फिर से राज करने के लिए अरे हम तो पहों का हाथ डालूंगा अपने जवाई बाबू के गले में अच्छा सुना है के ससुरा करन का बच्चा पकड़ा गया तंबी लंबी गाड़िया यह बंगले यह सानों सौकत यह सब जूटाही की बदालत तो है ना अरे खुड़ा सांस लेने दू रवी यह हमारे होटेल का मॉडल यह उस मिल्की जमींग पर बनना है जिसमें तुम्हें आग लगवाई था और यह अपना सीफिस वाले बिल्डिंग का मॉडल जिसे आपने गरवा दिया था अफसोस वो पुर्शुत तो नहीं रहा जिसका यह सपना था यह टॉप फ्लो का पेंट हाउस मेरा ही है ना हाँ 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 शाफी वर्मार यह यह नहीं मिंस्पल कमिशनर उस सत्य प्रकाश की जगह और सुनो उस सुसरे ने जेल में आत्मत्या नहीं की थी हमने मारा अकेले बैठी हो अरे यहांकी वाईयां यह कोई गाना गाती है कसम सेरी गाना तो तू गाती है कलेज़ा ठाड के चल आज आज गाले इंके सामने शर्मा में चल चल उट सब आज सुनो जी सुनो आज इदर पैसल गाना होगा और यह गाएंगी हमारे जवाई बाबु के सान में हाँ गाले गाले सर्मा में चल शुरू जा प्लल किसी ने सच ही कहा है इन बैरन अखियन का हाजा कर दोखे नदानी हो महें आग लगाए दर में हार फिर परसाए आग आग इश्वन करना इश्वन करना इश्वन करना इश्वन करना आपिया लाके लगन पीया लागे लगन बस तिरे नाम की तुझ पे पलिहारे जाओ खसराम की पीया लागे लगन बस तिरे नाम की तुझ पे पलिहारे जाओ खसराम की मेरा सिंदूर है मेरा शिंगार है तु मेरी घड़कने तु मेरा प्यार है रब से पस एक साथ मांगो पिया हर चनम में तेरा साथ मांगो पिया मेनी हर सास पे मेनी हर सास पे नाम तेरा लिखा मेनी हर सास पे नाम तेरा लिखा तुझ पे बलिहारे जाओ कसराम की लागे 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 दिल की दिशमर इस लोग पर इसका जोर चला मुझ में च्छाई है कैसी ये दीवान की मैंने पाना तुझे अपना भगवान जी मुझ को सागल जैसा जन मेरे राम की दिल तेरे मैं लए अब किसी काम की तेरी तहलीज पे तिरी तहलीज पे दम्य निकले मीरा तिरी तहलीज पे दम्य निकले मेरा तुझ पे बली हारी जाओ कसराम की पीया लागे लगन बस तेरे नाम की तुझ पे बली हारी जाओ कसराम की तुझ पे बली हारी जाओ कसराम की हाई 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 बड़ी कचब की आक्टिंग करती है तुझ फिल्मों में काम करेगी हाँ ताप की बनवा दूगा तुझे सुभाज कई है ना मेरा लंगोटिया यार है लगवा दूगा तुझे हाँ बस कलेजा ठंडा कर दे मेरा आजा हुच लोग यूटार् माजा है? अ गयू मुए नियू हाँ प्रुख ज़ा रवी लीव में आशे इस हरामजादे मेरी बीवी को छुआ है इस हरामजादे मेरी बीवी को छुआ है I'll kill you you bastard अरे कैसी बीवी जिसे तो अपनी बीवी समझा है वनुस था हम उसे दिख लेंगे तुम यहां से जाओ हम उसका बदल देंगे तुम जाओ पिटे जाओ जलो कर जलो जलो उसने मारा तो मारा सिंगाल साब लेकिन आपने क्यों मारा इसलिए बेवकुफ कि उसे अभी असलियत नहीं बतानी है पहले वो ठीक हो जाए अपना काम पहले जैसा अपने हाथ में आ जाए उसके बाद कहेगा ना तो उस नाचने वाली को उठाकर तेरे बंगले में डाल देंगे जी भरके उसका नाच देखते रहे ना समझा है चाल नहीं काजल बस काजल यह तुम्हारा अपमान नहीं मेरा अपमान किया उन लोगों ने यह लोग अच्छे लोग नहीं काजल यह तुम किस मूँ से कह रहे हो तुम भी तो नहीं में से एक हो हाँ शायद हूँ पताए वो करन मुझ पर क्यों गोली चलाना चाहता सा क्योंकि तुमने उसके मांदार बाप के दामन पर दाग लगाकर उन्हें जेल भिजवा दिया और शर्म के मारे उन्होंने आत्महत्या कर ली यही तुम्हें बताना चाहता हूं काजल उस भले आदमी ने आत्महत्या नहीं की थी इन्हीं लोग ने जेल में उसकी जान ली थी यह लोग यह बात अपने मुझे कह रहे थे और जोड-जोड से हस रहे और मैं मैं हमेशा उनका साथ देता रहा और तुमने मुझे तुमने मुझे कहा था कि भग्वान मेरी पापू की सेजा तुमें दे और वही हुआ करन ने गोलियां मुझ पर चलाइं और वो सारी कि सारी तुमने आपने उपर जिल को है है भग्वान कि तूने फिर वही मेरे काजल को मुझे वापिस लोटा दिया मैं सुपकार का बदला कभी नहीं चुका पाऊंगा लेकिन हाँ मैं प्राइश्चित करूंगा मैं अपनी पापो का प्राइश्चित जरूर करूंगा तुम किस लिए आये हो तुम यहां माजी मैं अपनी गलती कबूल करने आया हूं माजी मैं बहुत पचता रहा हूं बहुत पचता रहा हूं इस पचताने का कोई मतलम नहीं है क्या होगा इससे मेरे पती का स्वर्गवास हो गया मेरा बहादूर फौजी बेटा हत्यारा बन गया कि नहीं अब चाहे भगवान भी तुझे माफ करते मैं माफ नहीं करूगी मुझे माफ नहीं चाहिए माजी मुझे सजा चाहिए और भगवान के हाथों नहीं तेरे हाथों मैं तो यह प्रत्यक्ष भगवान मान के पूछता हूं कि तु मुझे बता कि मैं क्या करो मुझे कोई राणी दिखाई देती माँ और तु ही मुझे बता कि जब एक इंसान एक इंसान को एसास हो कि उसने भूल की है और उस भूल का पच्तावा करना चाहे तो वह क्या करे आखिर कोई तो सजा होगी मेरे जैसे गिरे हुए इंसान के लिए कोई तो होगी हाँ सजा तो तुझे भी मिली है बिटा मैंने अपने पती को खो दिया है और तुने अपनी पत्नी को मैंने बहुत कोशिश की अपने करन को रोकने की पर उसके सर पर खून सवार था गूलिया तो वह तुम पर चला रहा था मरन हो गया तुमारी पत्नी का भगवान उसके आत्मा को शांती दे जा बेटा जा मैं कॉल होती हूं किसी को सजा देने वादी कौन है वो बोल अपनी ताई समध छुपा मेरी बच्ची क्या वो रवी तो नहीं हां सच तो यही है कि तेरी काजल गोजर गए तो तो फिर वो वो काजल नहीं कजरी है और हां है तेरी काजल का दूसरा रूप कि मैं भगवान से यही मांगूंगी कि तुम कोई पाप करो उसकी सजा मुझे ही मिले कि सचाई तो एक नहीं दिन सामने आने ही थी है रवी कि बड़ी तबस्या कि यह कजरी ने तुमको एक नई जिंदगी देने के लिए कि अज जो तुम्हे जिंदा हो होश में हो क कि दे वजे से ओ करना मेरे दोस्त इस जनह में तुमने कोई अच्छा काम किया यह नहीं लेकन हो सकता है कि पिछली जनम के तुम्हें कुछ अच्छे करम और काwhy तुम्हारा सच्छा फ्रेम जिसकी वज़े से आज तुम्हारे अंदर का शैतान मर गया और इंसान जाग गया कि अब देखो अपने आपको सिर्फ शिरीर नहीं ऐसे लगता है कि अंदर की आत्मा भी धुल कर नहीं हो गई है कि समहलो अपने आपको मुझ करने तो अब आएंगी तुम्हारे रास्ते में कि सारी जिंदगी तुम्हें जूट का साहरा लिया है सच का सामना करने में थोड़ी तक्लीफ तो होगी ना अब वेल अच्छा ने किया कि तुम अच्छे इंसान बन गया हो और लग पट पस्ट अफ लग कि सारे मुहले की ओर्टों ने चान देखकर खाना खा लिया लेकिन एक तेरा ही करवा चौता नोका है सवेरे से भूकी बैठी है कुछ खाले नहीं ताई अभी तो आता ही होंगे ना उन्हें देख लूं फिर खालूंगे अब नसुनती में तेरी पगलोई कुछ खाले तब अब ना मिलेगा पेट के बच्चे को कुछ इस बच्चे की फिकर मत कीजेता है पता नहीं क्या लिखका इसके भागे में कभी तो उनको पता चलेगा कि मैं काजल नहीं कजरी हूँ एक नाचने गाने वाली बाजारू और तब क्या उस बच्चे को स्विकार करेंगे तर ना पड़ेगा उसे उसे स्विकार करना पड़ेगा कजरी क्या कुछ नहीं किया तुने उसके लिए अपना सब कुछ तो बढ़ा बनने वाली है तो इतना बड़ा बलिदान अगर अब भी स्विकार नहीं किया तो मैं तो यहीं कहूंगी कि बहुत अभागा है वो जवाई राजा तुम कब आए बिटिया ने करवा चौत का वरत रखाया तुमारे लिए पहला ने वाला अपने हाथ से खिला दो मैं खाना लगवाती हूं किन लम हो में दर्ध है किस मासम में प्यास है पहले पहले प्यार का एक ऐसा एहसास है कि यहां दस्तकत कर दीजिए यह आपकी जमानत के कागजात है इतने सारे रुपों को इंतजा माने कहां से किया यह जमानत मा जी ने नहीं दी है फिर इन्होंने दी है मिस्टर रवी वर्मा इतनी बात तेरे समझ में नहीं आती वकील के सत्य प्रकाश के खांदान में कोई रिश्वत महीं लेता यह रिश्वत नहीं है मेरी गलती का छोड़ा सा जुर्मान है बाकि जो भी और सजा तो मुझे दोगे मैं उससे सर जुका के कबूल कर लूंग अचनी आटक मत कर वकी तेरे हाथ कंडे मैं खूब समझता हूं पच्तावा हो रहा है तुझे प्राष्ट करना चाह रहा है तू अरे डर रहा है तू डर रहा है कि मैं तुझे बहुत बुरी मौत मारूंगा अरे हां मारूंगा वे तुझे और इस बात दुनिया की कोई भी ताकत तुझे मुझसे नहीं बचा सकती है आप ठीक है ना सार सिर्फ एक रास्ता है तेरे बचने का सिर्फ एक चनना चाहता है क्या मुझे भी इन सलाकों के पीजे मरवा दे जिस तरह तुने मेरे प्रवाए थी मेरी बात का यकीन करो प्लीस तु मेरी बात का यकीन कर वकील अगर मैं मर गया तो तू जी गया अगर मैं जी गया तो तू मर गया okay कि यहा य Justman को चेड़ DANE का क्या मतलब दुश्मन यह है Thousand उसके डुश्मन हम उसके दुश्मने क्या उसने हमारा नुक्सान नहीं किया हमने उसका नुगसान किया है तुम क्या सोच कर रंगी जमानत कराने कहते हैं जबकि अब भी हो तुम्हारी जान लेना चाहता है मैंने काम ही ऐसा किया है दिमाग खराब हो गया है तुम्हारा कि दिमाग खराब नहीं कि दिमाग तो सही हो गया है मेरा मैंने तय किया कि जितने भी पाप लोगों ने मुझसे करवाए हैं उसका मुआफ़जा खुद भी भरूँगा और दूसरों से भी भरूँगा और उन में से एक आप भी तयार रहेगा तुम सिंघाल से बात कर रहे हो सिंघाल से बात कर रहे हो तुम अपने ससूर से बात कर रहे हो तुमझ आप मेरे ससूर कि नाचने वाली ने दिमाग खराब कर दिया है अब वो मेरी पत्नी है इसे साथ से जिस घर में आप खड़े हैं तो उसी का है कि अब यह मत भूलों इस घर में दो इते मेरी भी लगाई हुई है तो निकाल दीजिए अपनी इते तुमारी दो कि वज़े से मेरे सारे घर में बद्दू फैली हुई है तो इससे पहले कि मैं कुछ कर बैठूं किराड़ दाऊस किराब कि स्वांग रचाकर भले घर की ओरत बनना चाहती है आखिर चला दिया चक्कर होई ऊसे इपतै हां कंसाथ कर बसार हां हम बजार हो कि से तुम जैसें की घरेंल का अवर्टों से तो बहतरी है न तुम तो अपनी आपों से कुछ भी मनमानी करते हो और हमें रुपे भी देते हो और तलवे भी चाठते हो कम सर्फ अपनी ओकात से बार निकरी ओकाप देखनी है सेट हां देखनी है तो चलो चैलेंज फेंगती हूं मैं तुम पर अरे हाथ उठाना तो दूर तुम सिर्फ एक बुरा लफ्स निकाल कर दिखाओ मेरे बारे में राम कसम अगर पूरे बाजार में इसी चड़ी से मारते मारते तेरे घर तक ना ले गई ना तो कच्नी नाम नहीं मेरा अगर हिम्मत है तो बोल बोल कर दिखा मैं मूर ही लगना चाहता तुम जैसी औरतों के अरे सेट औरतों को पाउं की जूदी समझना छोड़ दे जिस द उसे फिर उसी नाली में जाना होगा बोटी बोटी पिकेगी उसकी खिसट खिसट कर रिंग रिंग कर सड़ सड़ कर मरना होगा उस पत्साद को वो सदा ठीक होगी उसके लिए करत्या है बंधुन बस तुसका पेट्रीए! तई!! क्या हो विच्छ.. क्या हो.. क्या हो.. कौन? मैंने नहीं जाना.. पेट्स!! मैं खिलाओंगा तुझे खेल.. मैं खिलाओंगा.. मैं खिलाओंगा.. तु.. मैं बोलू.. अरे.. नास पीटी.. सत्या.. नास वो तेरा.. तो एक शरीफ इंसान का बच्चा है जिसने प्यार किया है मुझसे Peter प्यार करें तन्य कोर वाली संजने है अरे हराम की जा के बोल असलियत बता के तूझ धंदेवाली ऑली नाचने वाली है तब देखों कित्रा प्यार करें वह तुझे हरामकी जाई मैं तो बोल। संथा धे हराम के इस बीच को ए पंशल別 पतास फारट दीले रचाने तो जैसे 25 को सीधी कर चुगा हो मैं अब तक तांगे तोड़कर डेरे में भी डाल दूगा ना तो भी घाटे में रहूंगा अरे ना रहे ना चने लायक बीस बच्चिस दिन भूख के रहेगी तो खुद ही दिमाक्टिकाने आ जाएगा ए बस रखकर्स के पकड़के तो रख पहले इस बलाकन टादों जिसकी वज़ा से तका कूद रही है कंने काट जा परना यहीं कर यहीं खेल जाओंगा क्या लगत यह तरी मेरे होने वाले बच्चे की मां मैं तो बोलो ना हुकम आप कुछ ना बोलो जी तंटना तंटन तंटन तारा चलती है क्या नो से बारा यह ले नहीं यह ले जाओ समालो अपना यह घर अपनी दुनिय है माम्मी आफ मिर कभी माच जोड़ेशन मामी औरे सकती है नहीं जाओगी नहीं जाओगी नहीं जाओगी नहीं कर दो यहां बस मैं ने उसे आगा किया था मैंने ऽिंघाल को आगा किया था मैं रुपिल कमिश्टर सर्ट्राइब का यह बाच फिर से यह नहीं हो सकता है रवी के पास हमारे खिलाफ जो भी सबूत है वो खत्मों में चाहिए सिंगाल साथ हमने तो रवी का पूरा ओफिस चान मारा लेकिन हमारे फाइले हमारे काज़ा ओफिस सब गायब है कही हमारा नक्षा नपलट जाए कुष खो कि अधिए कि अधिए कि अधिए कि अधिए कि अधिए कि माजी करन भाईया ने पुलीस की हिरासत से भाग कर अच्छा नहीं किया ही खत्रा और बढ़ गया है हाँ खत्रा तो बढ़ गया है क्योंकि रवी वर्मा करन के पिताजी का एप्र भीषिट धिस्ट फिर से खुलवा रहा है ताकि उन्हें जूटे कलंग से मुक्ति मिल जाए है अ अगर गैल ऐसे बहुक कहीं करण नहीं नहीं अगर करन का सामना रवी से हो गया तो वह से जिन्दा नहीं छोड़ेगा कर जल्दी रवी कि लिज़! कि मैंने कहा था ना वकील मैं तुझे जिन्दा नहीं चोड़ूगा में करन मार डालो मुझे मुझे मार कर तुम अपनी पिता की मौत का बदला तो जरूर ले लोगे लेकिन मेरी वज़े जो दाग उनकी चरित्र पर लगा है वो तो वहीं मिटेगा उसी अदालत में जहां वो मैं उसे हस के कबूल करनों हां करन रवी ठीक कर रहा है यह अदालत में उन्हीं लोगों का भाणडा फोने जा रहा है जो तुमारी पिता की मौत के विज़ेमेदार है और वो लोग इसे अदालत तक पहुचने नहीं दे रहे है चल अदालत तुनिया की कोई भी ताकत एुच। झालत पुमार За क civ हुच। कई हुच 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 feat चल्दे बस बस रुख जाओ रुख जाओ रुख जाओ रभी बाबू रुख जाओ यहां तक आगए बहुत आगए अब इस रेखा को मत लांग ना एक रेखा ही तो लांगी थी सीता मैं याने आधी रामाइन दुखो में गुजर गई कुम्हारी तो वैसे ही कश्टों में कट रही है काहे को और दुखो को न्योता देते हो हां लाओ मुझे दे दो लाओ बात रामाइन की करते हो और इतना भी नहीं जानते कि जब रावन को जलाया जाता है तो इसके साथ साथ कुम करन और मेगनाथ भी चलकर खाक हो जाते हैं पता था मुझे पहले से पता था कि अच्छी तरह से समझाने पर भी नहीं ना समझेंगे आप इसलिए दूसरा बंदोबस भी किया हुआ है हलो लीजे सुनिये अपनी पूजा बीटिया की प्यारी प्यारी आवाज सुनिये सुनो हलो बेटा चोड़ बच्ची को कभीने बच् हुआ हुआ हराम जादे तू क्या समझता है कि तू मौत का नंगा नाच नाचेगा तुम्हें डर के अपनी रादे बदल लूँगा यू बास्टर्ड नहीं सुमझा घंडार आज कमेशना सथप्रकाइब घंडार भी अनुजिए कुछ समझ में देया रामे लौड के आज कमश्रस सत्त्य प्रकाइब को चरित्रवान साबित करके मिस्टर रवी वर्मा क्या हासिल करना चाहते हैं जबकि एक दिन खुद इसी अदालत में खड़े होकर इन्होंने कमिशनर सत्व प्रकास को रिश्वत खोर साबित किया था और हमने इनकी जोरदार दलिलों पर तालियां बजाई थी काश आपने व ताली मिलती है और सच बोलने वाले को थपड़ और उस दिन यही हुआ था मिलाड उस दिन मेरी जूटी दजिनों को सुनकर लोगों ने वह वह की थी और उस संथ जैसे आदमी पर पत्थर मारें और वह वह उधर जो मेरी मा बैठी हुई ना जट साब उसने मुझ से कहा था कि उस देवता को पत्थर मानने वाले हाथ लोगों के नहीं थे मेरे थे और उसने बिल्कुल ठीक कहा था जट साब ठीक उसी तरह हैं जैसे सत्रिप्रकाश जी का कतल भासी के फंदे से नहीं हुआ था उस कतल के असली मुझरिम वो थे जिनोंने फंदे बनाने वाले हाथों को खरीद कर उनका खून करने के लिए भेज दिया भाशन बहुत हो गया मिस्टर अगर आपके पास कोई नाम है और उसके खिलाब कोई सबूत है तो पेश कीजिए वरना खा मखा अदालत का वक्त क्या बात है कुछ ने कि सोच्राओं धर्म इंसाफ और सच्चाए की लड़ाई में गुरू ने भी अपने बच्चों को कुर्बान कर दिया था कि देखता हूं आज उसके अदालत में मेरी कुर्बानी क्या रंग लाती है पापा पापा हुँँँँँお cuánt कुर makers प्यूँँँँ देड़ा वेम्युईँँ… वेम्युँँँ ध dw मेً जा पुजा अब पच्छी को अदालत देजा ये अदालत शरमसार है क्योंकि इस अदालत ने कमिश्णर सत्य प्रकाश जैसे नेक सच्छे इमानदार इंसान के चरित्र पर दाग लगाया हम उनके मरनो प्रांथ उनसे शमा याचना करते हैं और कभूल करते हैं कि कभी-कभी कानून भी अप्राधियों की चालाकी में उलजकर गलती कर बैठता है अदालत ये हुक्म जारी करती है कि कमिश्णर सत्य प्रकाश के खून के इल्जाम में तेजेश्वर सिंगाल को फौरण हिरासत में लिया जाएं और इन पर बाकी मामलों के मुकदमें चला जाएं रभी पूजा पापा पॉझ़वेख ना कर जाएं यू बजाएं इंक्टर पापा रजाऊ आखें मत्सक्राइब अगे अज़रा आपकर का शुक्त ख़चा आके सिब अच्छाब सिब्सक्राइब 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 तुम यहां से बचकर नहीं जा सके बोच करो मैं कहता हूँ हड़ जा हड़ जा हड़ जाने लड़के उगोली मार दूँगा हड़ जा इस्पेक्टर बंदूग फ्रैक दे और अपने आपनों से कह देगे हुजा यह जा यह जा यह जा यह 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 चलिए करन भाईया मेरा इसाब भी तुछ पर बाकी है वकील हां मुझे याद है लेकिन इसके लिए तुम्हें जेल से छूट के आना पड़ेगा और तू क्या समझता है कानून मुझे छोड़ देगा नहीं हां छोड़ भी सकता है बशरते तुम्हें कोई अच्छा से वकील मिले तू लड़ेगा मेरा केस तू लड़ेगा मेरा केस अपकीये इश्क दा प्याला होए होए तेरा लखी कपुतर ना ना करके चौबारे से कुछ बोल कई वो किशारे से कुडि मार कई लशितारे से दिल लै गई लूट कुम्हारे से जोरी जोरी जुपके जुपके कहसा चातू तु दाला हाँ हट तेरा लखी का पुतर, है हट तेरा लखी का पुतर, होन्नी ले नेनो वाला, तेरा लखी का पुतर, मेरी खुल गई पटक दिनी, अख जी गेली देविच्चो कोण लंगेया, कि तेयो होई ना होवे ओची दाशक जी, गेली देविच्चो कोण लंगेया, ओधी अट्टी वज्चे सिने ठक ठक नी गली थे बिच्चो बोर लंगे या